कल एक समीक्षा बैठक बुलाई जाएगी और इसमें यह फैसला होगा कि क्या बिहार में लॉकडाउन लगेगा या फिर नाइट कर्फ्यू लगेगा या फिर सिर्फ कुछ सख्तियां ही बरती जाएंगी। बिहार में अचानक से हुए कोरोना विस्फोट को लेकर खुद नीतीश कुमार ने कहा है कि बिहार में लॉकडाउन लगेगा या फिर नाइट कर्फ्यू, इस पर कल एक समीक्षा बैठक बुलाई जाएगी और तभी सभी बातों का निर्णय किया जाएगा। हम आपको बता दें कि कल जो समीक्षा बैठक होगी उस पे इन किन किन बातों का समीक्षा किया जाएगा और बिहार में क्या हालात होंगे ये कल के बाद ही तय किया जाएगा। नमस्कार, मेरा नाम हर्षिता सिंह है और आप मेरे साथ जनता जंक्शन देख रहे हैं। क्या बिहार में लॉकडाउन लगेगा? इस बात का उत्तर हमें कल के नीतीश कुमार के समीक्षा बैठक के बाद ही मिल पाएगी। ऐसा बताया जा रहा है कि कल चार बातों पर मुख्य तौर पर निर्णय लिया जाएगा। कल जिन जिन बातों का पर निर्णय लिया जाएगा वो कुछ इस प्रकार है। कल क्या स्कूल और कॉलेज बंद किए जाएंगे? क्या बाजार में लॉकडाउन लगेगा? क्या शादी और विवाह में सिर्फ 50 लोग ही आ पाएंगे? और क्या ऑफिस में सिर्फ 50 प्रतिशत लोग ही काम कर पाएंगे? हालांकि इस लॉकडाउन पर नीतीश कुमार का कहना है कि अभी बिहार में वैसी स्थिति नहीं आई है जैसे और राज्यों में है, लेकिन फिर भी बिहार के जो सबसे दूसरा बड़ा अस्पताल है जो कि NMCH है, उसमें कोरोना का विस्फोट हुआ है और वहां पे छियानवे डॉक्टर्स जो हैं वो कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। तो अब इन सब में यह प्रश्न है कि क्या कल के बाद लॉकडाउन लगेगा? इसी बीच नीतीश कुमार का कहना है कि उनके समाज सुधार यात्रा पर कोई भी रोक नहीं लगेगी, वह कल का कार्यक्रम करके रहेंगे। उनका यह भी कहना है कि समाज सुधार यात्रा के दौरान ज्यादा भीड़ नहीं लगती है, सिर्फ जीविका दीदियां जो है वो आती हैं जिनके पूरी तरीके से जांच हो चुका है। तो अब यह देखना है कि इस पूरे मामले में नीतीश कुमार क्या कदम उठाते हैं। क्या कल के बाद स्कूल और कॉलेज बंद हो जाएगी? क्या ऑफिस में सिर्फ 50 प्रतिशत लोग ही आ पाएंगे? हालांकि नीतीश कुमार इस बात पर नरम दिख रहे हैं क्योंकि उन्होंने खुद ही कहा है कि बिहार में वो हाल नहीं है जो कि हर जगह है, लेकिन कोरोना का NMCH में विस्फोट देखकर तो यही समझ में आ रहा है कि बिहार की स्थिति फिर से शायद बुरी होने वाली है। मेरा नाम हर्षिता सिंह है, आप मेरे साथ जनता जंक्शन देख रहे हैं। अगर आपको यह खबर पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जनता जंक्शन के YouTube चैनल और Facebook को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी कर दें। धन्यवाद।